Section exercise 3.1 के हवाले से इस वीडियो में आज हम अपने प्रोजेक्ट के जो बाकी टास्क हैं वो हमने करने हैं। इससे पहले हम टास्क वन और टास्क टू कंप्लीट कर चुके थे, तो आज हम करेंगे टास्क थ्री। ये टास्क हमने कंप्लीट करना है। इसके लिए मैं अपनी एक्सरसाइज फाइल ओपन कर लेता हूँ और फिर हम अपना टास्क रीड करना शुरू कर देते हैं। तो ये हमारी एक्सरसाइज फाइल है। अब देखते हैं कि हमें क्या कहा गया है। कहा गया है कि on the parts worksheet create a formula in cell F sixteen. अब आप देखें कि ये हमारी पार्ट्स की वर्कशीट है। इसके अंदर पहले तो हम वो लोकेट करते हैं जिस सेल में हमने फार्मूला अप्लाई करना है। तो हमने F16 में फार्मूला अप्लाई करना है। ये है हमारा सेल। अब यहाँ पे हमने क्या फार्मूला अप्लाई करना है? To calculate the average of the gross margin value. आपने एवरेज कैलकुलेट करनी है। अच्छा, इसके लिए आप जो फंक्शन इस्तेमाल करेंगे होगा एवरेज इफ्स, यानी कि एवरेज कैलकुलेट करना है लेकिन वो कुछ कंडीशंस की बुनियाद पे करना है। To calculate the average of the gross margin values for the parts, आगे कंडीशन लिखी हुई है, वो वाले पार्ट्स जिनकी कॉस्ट लेस देन टेन डॉलर है, सिर्फ उन वैल्यूज का ग्रॉस मार्जिन आप सेलेक्ट करेंगे जिनकी कॉस्ट जो है वो दस डॉलर से कम है। तो इसके लिए हम वैसे तो आम फार्मूला के ज़रिए भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ कहा गया है use structured table reference in your formula. हम स्ट्रक्चर्ड टेबल रेफरेंस का इस्तेमाल करेंगे जिसमें हमें सिर्फ टेबल का नाम पता हो तो हम आसानी के साथ उस टेबल के ऊपर फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं, यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगा इज इक्वल टू एवरेज और हमें कहा गया है एवरेज इफ्स आपने अप्लाई करना है। अब ये जो एवरेज इफ्स है ये अप्लाई होगा इस टेबल पे, ये जो टेबल आपको गिवन है इस पे अप्लाई होगा। इस पे अगर मैं यहाँ पे आ, यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करने से पहले अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं कहीं पे भी, तो डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको टेबल नेम पता चल जाएगा। टेबल नेम क्या है? पार्ट्स। टेबल का नाम पता होना हमारे लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम जब फार्मूला में रेफरेंस देते हैं टेबल का तो हम उसके नाम के ज़रिए देते हैं और उसके बाद जब हमें टेबल का नाम पता चल जाता है फिर हम उस हिसाब से कॉलम्स को इंक्लूड करते जाते हैं अपने फार्मूला में। तो वापस चलते हैं अपने फार्मूला की तरफ। तो यहाँ पे हम अपना फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखना शुरू करते हैं is equal to average, sorry, ये, ये है एवरेज if, tab की प्रेस करूंगा तो फार्मूला सेलेक्ट हो जाएगा। अब आपने क्या करना है कि यहाँ पे, आ, जिस टेबल के ऊपर आप फार्मूला अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम हम यहाँ पे लिखेंगे, उसका नाम है पार्ट्स। ये देखें टेबल सेलेक्ट हो गया। अब जिस कॉलम पे आप अप्लाई करना चाहते हैं वो कॉलम है ग्रॉस मार्जिन। तो यहाँ पे मैं सिंपल, अ, ब्रैकेट्स लगा के यहाँ लिखूँ ग्रॉस मार्जिन, तो ये आ जाएगा। टैब की प्रेस करेंगे तो ये खुद ब खुद उसको सेलेक्ट कर लेगा। अब देखें ये कॉलम हमारा सेलेक्ट हो चुका है। अब इसकी एवरेज दरअसल हमने कैलकुलेट करनी है, लेकिन हम यहाँ पे एक, अ, कंडीशन अप्लाई करेंगे और वो कंडीशन अप्लाई हो रही है हमारे इस कॉस्ट के कॉलम में। जैसे कि हमें कहा गया है कि cost less than ten dollar होनी चाहिए। तो अब मैं फिर यहाँ पे लिखूंगा टेबल का नाम जो कि है पार्ट्स, और यहाँ पे फिर हम अप्लाई करेंगे, अ, जिस कॉलम के ऊपर अप्लाई करना है उसका नाम है कॉस्ट और ब्रैकेट क्लोज। अब देखिए वो कॉलम वहाँ पे सेलेक्ट हो गया। अब हमने यहाँ पे कंडीशन क्या अप्लाई करनी है, कंडीशन हमने ये अप्लाई करनी है कि हमारी जो कॉस्ट है वो क्या होनी चाहिए, कॉस्ट जो है वो greater than, sorry less than ten होनी चाहिए, यानी सिर्फ वो वैल्यू सेलेक्ट होंगी जो कि टेन से लेस हैं। जैसे कि हमें कहा गया है that cost part that cost less than ten dollar. तो इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दूंगा और फिर ब्रैकेट यहाँ पे मैं क्लोज कर दूंगा। तो ये फार्मूला हमारा यहाँ पे आके कंप्लीट हो चुका है। अब जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर की प्रेस करता हूँ तो देखें ये हमने एवरेज ग्रॉस मार्जिन कैलकुलेट कर लिया है जो आ रहा है 81.2%। तो इसके अंदर वो वाली ग्रॉस मार्जिन के वो वाले सेल सेलेक्ट हुए हैं जिनकी कॉस्ट टेन डॉलर से कम है, जैसे कि ये हो गया, ये हो गया और इसके साथ ये हो गया, ये और ये। तो ये जो ये सेल्स आपको नज़र आ रहे हैं जिनकी कॉस्ट कम है, उनके कॉरेस्पॉन्डिंग वो वाले सेल्स ग्रॉस मार्जिन के सेलेक्ट हुए और उनका एवरेज कैलकुलेट कर लिया गया। तो ये कंप्लीट हो चुका है हमारा टास्क नंबर थ्री। अब चलते हैं टास्क नंबर फोर की तरफ। तो हमारा अगला टास्क है कि हमने कस्टमर वर्कशीट को ओपन कर लेना है और वहां पे फार्मूला अप्लाई करना है सेल एल वन में। तो आइए चलते हैं अपनी शीट की तरफ। ये हमारी शीट है और इसमें मैं कस्टमर की वर्कशीट को ओपन कर लेता हूं और ये है सेल एल वन जहां पे मैंने फार्मूला अप्लाई करना है। अब फार्मूला मैंने क्या अप्लाई करना है उसको ज़रा देख लेते हैं। That uses the count ifs function. हमने काउंट इफ्स फंक्शन का इस्तेमाल करना है और जो हमें रिटर्न क्या करेगा, नंबर ऑफ कस्टमर्स, यानी हमने नंबर ऑफ कस्टमर्स जो हैं वो फाइंड आउट करने हैं with the country value United States यानी सिर्फ वो वाले कस्टमर्स जिनकी कंट्री वैल्यू यूनाइटेड स्टेट्स आ रहा है और रीजन वैल्यू और आ रहा है। और से मुराद एक स्टेट या प्रोविंस है जो कि ओरेगॉन कहलाता है। तो इसको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे मैं अपनी वर्कशीट ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा इज इक्वल्स टू और हमने अप्लाई करना है काउंट इफ. तो यहाँ पे मैं काउंट इफ्स लिखूंगा, टैब की प्रेस करूंगा तो ये फार्मूला हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। अब सबसे पहले तो हम उस रेंज की बात करते हैं जिस रेंज में हम फार्मूला अप्लाई करने जा रहे हैं या जहां पे हमारी कंडीशन अप्लाई हो रही है। तो आप देखें कि ये हमारे पास है जे फोर, जे फोर से लेके ये जो आपको पूरी रेंज नज़र आ रही है इसके ऊपर हमने कंडीशन अप्लाई करनी है जो कि है जे नाइन्टी फोर तक। अब हमने इसके ऊपर कंडीशन क्या अप्लाई करनी है कि वो तमाम सेल्स सेलेक्ट होने चाहिए जिनकी वैल्यू जो है वो हमारे पास क्या आनी, क्या आ रही है। आप देखें अगर यूनाइटेड स्टेट्स, तो यूनाइटेड स्टेट्स की स्पेलिंग का आपने यहाँ पे ख्याल रखना है अच्छे तरीके से। यहाँ पे मैं लिखूंगा यूनाइटेड स्टेट्स। तो एक कंडीशन तो हमारी ये हो गई। दूसरी कंडीशन हमें जिस रेंज पे हमने अप्लाई करनी है वो रेंज है हमारी स्टेट और प्रोविंस की। तो इसको मैं सेलेक्ट करूंगा और यहाँ से ये पूरी रेंज यहाँ तक आके सेलेक्ट हो जाएगी। साथ साथ आप इस फार्मूले की डिटेल यहाँ फार्मूला सेक्शन में भी देख सकते हैं। एच फोर से लेकर एच नाइन्टी फोर तक की रेंज मैंने सेलेक्ट की है, सेमी कॉलन, और इस रेंज को सेलेक्ट करने के बाद अब इसकी मैं, मैं जो कंडीशन अप्लाई करने जा रहा हूँ वो है कि वो तमाम सेल सेलेक्ट होने चाहिए जिसकी स्टेट या प्रोविंस में और आ रहा है, यानी कि ओरेगॉन स्टेट के प्रोविंस है। तो ये यहाँ पे आके कंप्लीट हो जाएगी। ब्रैकेट मैं क्लोज कर दूंगा और यहाँ पे आप अपना फार्मूला देख सकते हैं कि ये आपका फार्मूला है। तो अब जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर की प्रेस करूँगा तो ये कस्टमर्स कैलकुलेट काउंट कर लिए हैं। फोर कस्टमर्स ऐसे हैं जिनका ताल्लुक यूनाइटेड स्टेट्स और इस प्रोविंस से है। तो हमने सिर्फ रेंज सेलेक्ट की, उस पर फार्मूला अप्लाई किया तो हमारा रिजल्ट आ गया। आपने एक चीज़ नोट की कि इस फार्मूला के अंदर हमने यहाँ पे डॉलर साइन यूज़ नहीं किया, यानी हमने अपनी रेंज को लॉक नहीं किया। उसकी रीज़न ये है कि हम थ्रू आउट द डेटा हम काउंट करने जा रहे हैं तमाम कस्टमर्स को। जब हमारा फोकस सिर्फ एक कॉलम के ऊपर होता है या एक फिक्स वैल्यूज़ के ऊपर होता है तब हम उसको लॉक करते हैं। अब हम थ्रू आउट द डाटा काम करने हैं, जहाँ पे हमने तमाम नंबर ऑफ कस्टमर्स काउंट करने हैं, इसलिए हमने यहाँ पे कॉलम्स एंड रोज को फिक्स नहीं किया अपने फार्मूला में। तो ये था हमारा टास्क नंबर 4। तो इस एक्सरसाइज में फाइनली हमने अपने चैप्टर 3 की जो एक्सरसाइज थी 3.1, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है और उससे रिलेटेड तमाम टास्क को हमने ख़त्म कर लिया है।